अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स तो आज हम बनाने जा रहे हैं tandoori Paneer Pizza. तो चलिए देखते हैं इसे मैंने कैसे बनाया है। सबसे पहले हमने लिया है फ्राई पैन, जिसमें मैंने हल्का सा घी लगा लिया है। आप यहाँ पर घी का इस्तेमाल कर सकते हैं या बटर का। मैंने यहाँ पर घी का इस्तेमाल किया है। तो यहाँ मैंने पूरे फ्राई पैन में बटर लगा लिया है अच्छे से। तो अब यहाँ पर मैंने लिया है पिज़्ज़ा बेस। अगर आपको पिज़्ज़ा बेस की रेसिपी चाहिए तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ। यहाँ पर मैंने pizza pasta sauce लिया है। तो इस बेस के ऊपर इसे हम लगा देंगे। तो इसे हमें ज़्यादा क्वांटिटी में लगाना है। आप वीडियो में देख सकते हैं। अब मैंने लिया है केचप। यहाँ पर मैंने केचप का भी इस्तेमाल ज़्यादा किया है। अब इसे हम पिज़्ज़ा बेस पे अच्छे से लगा लेंगे। तो इसे मैंने पूरे बेस पर अच्छे से लगा लिया है। अब मैंने यहाँ पर कुछ वेजिटेबल्स लिए हैं, जो कि है गाजर, प्याज, शिमला मिर्च और टमाटर। तो सबसे पहले हम शिमला मिर्च को इसके ऊपर रख देंगे। यहाँ पर हम पनीर की तैयारी कर लेते हैं। पनीर के ऊपर हमने तंदूरी मसाले डाले हैं और इसे मिक्स करके रख देंगे। अगर आप चाहें तो इसे फ्राई भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर इसे फ्राई नहीं किया है, सिर्फ इसे मिक्स करके पंद्रह मिनट के लिए रख दिया था। तो अब हम यहाँ पर पिज़्ज़ा बेस पे अपनी सारी वेजिटेबल लगा लेंगे, जैसे कि मैंने यहाँ शिमला मिर्च, गाजर, टमाटर और प्याज को लगा लिया है। आप वीडियो में देख सकते हैं। ऊपर आई बटन पे मैंने मिनी पिज़्ज़ा की रेसिपी दी हुई है, आप उसे ज़रूर देखें और कमेंट करके बताएं कैसी लगी। तो वेजिटेबल हमने सारी लगा दी है। अब यहाँ पर मैंने मोज़रेला चीज़ लिया और इसके ऊपर ग्रेट करके ऐड कर दिया है। यहाँ हम चीज़ का इस्तेमाल ज़्यादा करेंगे। तो अब यहाँ पर मैंने इसके ऊपर जो हमने पनीर को मैरिनेट करके रखा था उसे हम इसके ऊपर डाल देंगे। अगर आप चाहें तो पनीर को फ्राई भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर अब मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ चीज़ स्लाइस, जिसका इस्तेमाल मैंने सिर्फ एक किया है। अब इसके ऊपर हम चीज़ को ग्रेट करके डाल देंगे। तो यहाँ मैंने चीज़ का इस्तेमाल बहुत ही ज़्यादा किया है। अब इसके ऊपर हम हल्का सा नमक स्प्रिंकल कर देंगे। अब यहाँ पर मैंने ब्लैक पेपर का इस्तेमाल किया है। यहाँ मैंने रेड चिली फ्लेक्स का इस्तेमाल किया है। अब इसमें हम ऑर्गेनो ऐड करेंगे। तो ऑर्गेनो का इस्तेमाल भी हमें ज़्यादा करना है।
अब इसे ढककर हम पंद्रह मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे बनाएँगे। चलिए अब पंद्रह मिनट हो गया, हम खोल कर इसे चेक करते हैं। तो पिज़्ज़ा हमारा तैयार है, चलिए अब इसे हम निकाल लेते हैं। तो अब रेडी है हमारा Tandoori Paneer Pizza. video अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएँ रेसिपी कैसी लगी।